Hello friends, welcome to all again in biology classes. और फ्रेंड्स, आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं एक इंपॉर्टेंट वन लाइनर सीरीज़ जो कि soil science के ऊपर है। इसमें हमने 50 क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है और ये वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे आपके लिए जो आपको इन सभी एग्जामिनेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। और साथ ही साथ आपको बता दें कि ये 50 क्वेश्चंस आपके हर एक एग्जामिनेशन में आपको यहाँ से वन टू टू क्वेश्चंस देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ हम आपको बता दें कि अगर आपको किसी भी तरह की ऑनलाइन प्रिपरेशन चाहिए agriculture और Biology की, तो आप हमें इस दिए गए फ़ोन नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, और ध्यान से समझना कोई क्वेश्चन, अगर कोई डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। The fine earth covering land surface act as reservoir of nutrients. इसने कहा है कि एक fine earth covering land surface होती है जिसमें न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उस सरफेस को क्या कहा जाता है? तो उस सरफेस को soil कहा जाता है। दोबारा से देख लीजिए, fine earth covering land surface act as reservoir of nutrients and water. तो ये कह सकते हैं कि अर्थ के ऊपर एक लैंड सरफेस होती है जिसमें न्यूट्रिएंट्स और वाटर बहुत ज़्यादा होता है, तो उस सरफेस को हम कहते हैं soil. ओके, नंबर टू है the word soil is derived from. तो soil वर्ड जो डेराइव हुआ है वो लेटिन वर्ड से डेराइव हुआ है, ठीक है, ग्रीक वर्ड से याद नहीं रखना, आपको याद रखना है लैटिन वर्ड से वो डेराइव हुआ है। इसके बाद study of origin, classification, morphology of soil is known as pedology. तो देखो इसका मतलब है कि जब आप मिट्टी की उत्पत्ति या मिट्टी का वर्गीकरण या मिट्टी की बाह्य जो है अध्ययन करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, pedology कहते हैं। ध्यान रखना, pedology में हम मिट्टी का अध्ययन करते हैं, यानी कि उसका क्लासिफिकेशन क्या है, उसकी फॉर्मेशन कैसे हुई है। द स्टडी, एक minute, the study of soil in relation to crop growth. अगर आप स्टडी करते हैं soil की और साथ ही साथ उस soil में लगने वाली क्रॉप की भी स्टडी करते हैं, तो इस जो ब्रांच को क्या कहा जाता है, edaphology कहा जाता है। दोनों पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर soil के साथ आप प्लांट की स्टडी करोगे तो edaphology होगा, और अगर सिर्फ soil की स्टडी करोगे तो pedology होगा। तो pedology और edaphology दोनों soil से रिलेटेड हैं। Most important father of soil science Dokuchaev हैं। अच्छा, ये एल वन गायब कर देना इसमें से। तो father of soil science Dokuchaev हैं। Concentration of soil water in soil, याद रखना soil में soil वाटर की कंसंट्रेशन कितनी होती है, फिफ्टी परसेंट, यानी कि soil में soil वाटर की कंसंट्रेशन फिफ्टी परसेंट होती है। Organic matter content in Indian soil, हमारी जो इंडियन soil है उसमें ऑर्गेनिक मैटर का कंटेंट कितना होता है, फाइव परसेंट होता है।
नेक्स्ट है natural soil aggregates mass are known as pads. तो याद रखना कि जब soil क्या है एग्रीगेट्स होकर एक मास बनाती है, एक, अ, इसे कह सकते हैं एक एग्रीगेट्स बनाती है, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं, पैड्स कहते हैं। तो आप याद रखना कि नेचुरली soil जब एग्रीगेट होती है, इकट्ठा होती है, तो वो क्या बनाती है, पैड्स बनाती है। दस, एक मिनट। नेक्स्ट है द साइंस डिस्क्राइब rocks. वो साइंस जो rocks को डिस्क्राइब करती है, यानी कि जिसमें हम rocks की स्टडी करते हैं, तो उसे हम कहते हैं petrology. तो rocks स्टडी इज petrology और soil study is pedology. Okay, next granite and basalt are igneous rocks. याद रखना ग्रेनाइट्स और बेसाल्ट ये दोनों igneous rocks के एग्जाम्पल हैं, यानी कि अवसादी चट्टानों के उदाहरण हैं। Limestone, sandstone and dolomite, point याद रखना, लाइमस्टोन, सैंडस्टोन और डोलोमाइट ये क्या है, ये sedimentary rocks के उदाहरण हैं, ठीक है। लाइमस्टोन, सैंडस्टोन और डोलोमाइट ये कैसी rocks के एग्जाम्पल हैं, sedimentary rocks के। इसके बाद जेनिस, मार्बल और quartzite and slate, gneiss, marble, quartzite और स्लेट, चार तरह के rocks हैं, ये मेटामॉर्फिक rocks के एग्जाम्पल हैं। Students most important one liner series है, एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है और आने वाले एग्जाम में आने की इंपॉर्टेंस रखता है। The rocks gets broken in pieces due to temperature is called. याद रखना कि जब rocks जो है वो टूटता है पीसेज में टेम्परेचर की वजह से, तो इसे एक्सफोलिएशन कहते हैं। ओके, तो एक्सफोलिएशन का मीनिंग याद रखना है कि एक्सफोलिएशन क्या होता है, जब rocks जो है टूटता है पीसेज में टेम्परेचर की वजह से, तो इसे एक्सफोलिएशन कहते हैं। तो अगर rocks पीसेज में टेम्परेचर की वजह से टूटेगा तो इसे एक्सफोलिएशन कहा जाएगा। फेल्सपार, क्वार्ट्ज और माइका ये कैसे मिनरल्स हैं, तो ये प्राइमरी मिनरल्स हैं। फेल्सपार, क्वार्ट्ज और माइका तो ये soil के प्राइमरी मिनरल्स होते हैं। फेल्सपार, क्वार्ट्ज और माइका soil के प्राइमरी मिनरल्स होते हैं। The example of two ratio one type silicate clay minerals, याद रखना ये पूछ रहा है कि टू रेशो और वन रेशो टाइप का सिलिकेट क्ले मिनरल्स क्या होता है, तो मोनोमोरिलोनाइट और वर्मिक्यूलाइट और इलाइट। ओके, तो बात कर रहे हैं कि जो एग्जाम्पल है two ratio one type silicate clay minerals का वो क्या है, तो याद रखना मोंटमोरिलोनाइट और वर्मिक्यूलाइट और इलाइट, ठीक है। मोंटमोरिलोनाइट, वर्मिक्यूलाइट और इलाइट ये तीनों टू रेशो वन टाइप के सिलिकेट क्ले मिनरल्स के एग्जाम्पल हैं। Okay, the most dominant minerals on earth crust feldspar 48%। जो हमारी अर्थ क्रस्ट होती है उसका मोस्ट डोमिनेंट मिनरल्स कौन सा होता है, फेल्सपार होता है।
The weathering minerals having most stable structure kaolinite. इसने कहा है कि जो एक वेदरिंग मिनरल्स होता है having most stable soil structure. Weathering process यानी कि वेदरिंग प्रोसेस होती है जिसमें हमारी soil का फॉर्मेशन होता है, तो उसमें सबसे ज़्यादा स्टेबल जो हमारा स्ट्रक्चर होता है वो किसका होता है, कैल, वो हमारा कॉलोनाइट का होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which minerals is a source of phosphorus and boron in soil. Soil में फॉस्फोरस और बोरोन का जो सोर्स है वो क्या होता है, तो एपेटाइट जो है बोरोन और फॉस्फोरस का सोर्स होता है। The hydroxide act as cementing agent in binding the soil particle together. इसने कहा है कि इनमें से कौन सा soil पार्टिकल को एक साथ बांधने का काम करता है, यानी कि सीमेंटिंग एजेंट की तरह वर्क करता है। तो आयरन और एल्युमिनियम दोनों soil पार्टिकल्स को एग्रीगेट करने में सीमेंटिंग की तरह काम करते हैं, सीमेंट की तरह काम करते हैं, दोनों को बांध देते हैं। तो सीमेंटिंग एजेंट होता है आयरन और एल्युमिनियम किसमें, soil पार्टिकल्स के टुगेदरनेस में, उनको आपस में जोड़ने में। A vertical section of soil through all its horizon is known as soil profile. तो soil profile किसे कहते हैं, जब आप एक soil का वर्टिकल सेक्शन कट करते हो, ठीक है, हॉरिजॉन्टल नहीं, वर्टिकल सेक्शन कट करने पर जब आपको इस तरह से अलग-अलग soils के लेयर्स दिखाई देती हैं। ओके, ये आप सभी को पता है कि जब हम soil के स्ट्रक्चर को काटते हैं वर्टिकली, देखो ये वर्टिकल होता है हमारा कट, और अगर आप ऐसे कट करोगे तो ये हॉरिजॉन्टल कट होता है, यानी कि इसे हम कह सकते हैं लंबवत काट, इसे हम कह सकते हैं अनुदैर्ध्य काट, ठीक है, सॉरी अनुप्रस्थ काट। तो यहाँ पर एक वर्टिकल सेक्शन ऑफ soil, जब आप एक soil का वर्टिकल सेक्शन काटते हो तो इसके हॉरिज, तो आपको क्या दिखता है, उसके हॉरिजन्स दिखते हैं, और ये स्ट्रक्चर क्या कहलाता है, soil profile कहलाता है। अब यहाँ से शुरू होते हैं आपके एग्जाम के most most important question. Which horizon is called fertile zone. इनमें से कौन सा हॉरिजन फर्टाइल जोन कहलाता है, ए हॉरिजन कहलाता है। ओके, इसके बाद the horizon absent in arable land. याद रखना कि जो आपकी एरेबल लैंड होती है उसमें ओ हॉरिजन जो है वो क्या होता है, एब्सेंट होता है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट है the elevation, the eluviation horizon is. Eluviation horizon किसे कहते हैं, तो ई और ए टू हॉरिजन को इलुविएशन हॉरिजन कहते हैं, ठीक है, जिसमें इलुवियल soil पाई जाती है। इसके बाद है the eluviation horizon is, the eluviation horizon is B horizon. Okay, next है ए प्लस बी हॉरिजन्स को एक साथ क्या कहते हैं, सोलम कहते हैं। याद रखना ए प्लस बी हॉरिजन को एक साथ मिलाकर सोलम कहा जाता है।
A plus B plus C horizon को एक साथ मिलाकर रिगोलिथ कहते हैं। A plus B plus C horizon को एक साथ मिलाकर रिगोलिथ कहा जाता है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है formula of bulk density of soil. तो फॉर्मूला क्या होता है? बल्क डेंसिटी हमेशा ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर में चेक की जाती है। सीसी का मतलब होता है क्यूबिक सेंटीमीटर। तो बल्क डेंसिटी हमेशा ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर में चेक की जाती है। कैसे इसका फॉर्मूला होता है याद रखना, बल्क डेंसिटी का formula weight of dry soil upon का साइन आएगा बटे वॉल्यूम ऑफ soil. पूरा पूरा याद रखना, वेट ऑफ ड्राई soil बटे वॉल्यूम ऑफ soil. और वॉल्यूम ऑफ soil में आप सॉलिड पार्टिकल्स भी लेंगे और सॉलिड पार्टिकल्स के बीच में जो पोर्स हैं, जो सॉलिड पार्टिकल्स, अ, आपस में मिले हुए हैं, तो उनके बीच में जो पोर्स हैं उनको भी आपको बल्क डेंसिटी में इंक्लूड करना है। इसके बाद bulk density of normal soil is, normal soil की बल्क डेंसिटी कितनी होती है? तो 1 से 1.6 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर होती है। Next the formula of particle density of soil. Particle density का फॉर्मूला ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर कितना होता है? Weight of dry soil upon volume of soil solid. Point याद रखना, पार्टिकल डेंसिटी का फॉर्मूला होता है वेट ऑफ ड्राई soil, एक minute, weight of dry soil upon volume of solid soil. इसके बाद है वाइडली एक्सेप्टेड, एक minute, widely accepted fixed value of particle density is, यानी कि इसने कहा है कि कौन सी पार्टिकल डेंसिटी जो है वेल एक्सेप्टेड है। तो 2.65 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर पार्टिकल डेंसिटी को कंसिडर किया जाता है और बल्क डेंसिटी को कंसिडर किया जाता है 1 टू 1.6 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। तो ये होती है बल्क डेंसिटी और ये होती है आपकी पार्टिकल डेंसिटी। ओके, इसके बाद नेक्स्ट बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। The soil having particle density 2.50 gram per cubic centimetre and bulk density 1.25 gram per cubic centimetre will have which percentage porosity. तो पार्टिकल डेंसिटी तो है 2.50, बल्क डेंसिटी है 1.25, तो पोरोसिटी क्या परसेंटेज होगा पोरोसिटी का? तो डायरेक्ट आंसर है कि पोरोसिटी परसेंटेज होगा 50%। एक मिनट, इसके बाद नेक्स्ट है a field soil sample weighing 60 gram, एक फील्ड का सैंपल लिया गया कितना 60 gram, lost 12 gram on oven drying, यानी कि जब हमने उसको ओवन ड्राइंग किया, यहाँ पर ये एन कर लेना ओवन, ओवन जो हमारी लैब में होता है, ठीक है, तो उसमें से 12 ग्राम जो है ओवन में डाई हो गया। What is the moisture percentage on dry weight basis, तो मॉइस्चर परसेंटेज ड्राई वेट के बेसिस पर कितना होगा? तो पॉइंट याद रखना कि वो होगा कितना 25%। ओके, तो एक फील्ड soil का सैंपल 60 लिया गया, 12 जो ग्राम था वो ड्राई हो गया, तो मॉइस्चर परसेंटेज ड्राई वेट कितना आया 25%। ओके, The weight of one hectare of surface soil zero to fifteen centimetre in kilogram, तो ये कितना होगा, जो वेट होगा one hectare of surface soil का जीरो टू फिफ्टीन सेंटीमीटर में किलोग्राम में, तो वो आएगा कितना, two point two four into ten की पावर सिक्स किलोग्राम पर हेक्टेयर। तो ये वेट होता है एक हेक्टेयर soil सरफेस का किलोग्राम में कितना, two point two four into ten की पावर सिक्स किलोग्राम पर हेक्टेयर, एक हेक्टेयर soil सरफेस का वेट होता है। The arrangement of primary particles of soil is soil structure. जब क्या होता है प्राइमरी पार्टिकल्स soil के अरेंज हो जाते हैं तो इसे हम soil structure कहते हैं। पॉइंट याद रखना, arrangement of primary particle of soil, यानी कि soil के जो प्राथमिक कण हैं जब वो अरेंज हो जाते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है, soil structure कहा जाता है। नेक्स्ट है the relative proportion of sand, silt and clay is termed as. इसने कहा है जो रिलेटिव प्रोपोर्शन है सैंड का, सिल्ट का, क्ले का, यानी कि जब आप बात करते हैं तीनों की, सैंड, सिल्ट और क्ले की, तो इसे हम soil texture में कंसिडर करते हैं। तो व्हाट इज़ soil texture? जब आप सैंड, सिल्ट और क्ले के प्रोपोर्शन की कितना कितना इनका अनुपात है तो उसी हिसाब से हम बात करते हैं फिर किसकी, soil texture की। सपोज़ करो बहुत, अ, माइन्यूट पार्टिकल्स हैं तो हम फील करके देखेंगे फिंगर और, अ, जो है थंब के बीच में, तो हम उसे क्ले soil कंसिडर करेंगे। थोड़े उससे बड़े हैं तो सिल्ट soil, ज़्यादा बड़े पार्टिकल हैं तो सैंड soil. तो soil texture होता है कि, अ, मिट्टी की मोटाई को देखना। Okay, the best agriculture soil structure is crumbly और स्फेरॉइडल। याद रखना soil structure बेस्ट क्या होता है, क्रम्बी स्फेरॉइडल। स्फेरॉइडल मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि इस तरह का शेप होता है soil के पार्टिकल का। तो बेस्ट agriculture soil structure कैसा होता है, याद रखना क्रम्बी और स्फेरॉइडल होता है, स्फेरॉइडल शेप ऐसी होती है। नेक्स्ट है soil structure proving less porosity in soil, platy. इसने कहा है ऐसा soil structure जिसमें लेस पोरोसिटी होती है soil में, तो वो होता है प्लेटी स्ट्रक्चर। soil का प्लेटी स्ट्रक्चर वो होता है जिसमें पोरोसिटी सबसे कम होती है। Best agriculture texture loamy soil का होता है, तो लोमी soil यानी लोम soil सबसे बेस्ट होती है और उसी का टेक्सचर सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एनबीएसएस और LUP centre is located at Nagpur. तो एनबीएसएस एलयूपी का मतलब है कि national bureau of soil survey, national bureau of soil survey and land use planning, ठीक है, LUP लैंड यूज प्लानिंग। तो national bureau of soil survey and land use planning centre जो है वो कहाँ पर है, नागपुर में है।
Commonly followed soil particle classified in India. इन्होंने कहा है कि हम जब क्या है soil पार्टिकल को क्लासीफाई करते हैं इंडिया में तो हम किसे फॉलो करते हैं, तो हम फॉलो करते हैं international society of soil science I triple S को फॉलो किया जाता है। तो इंडिया में soil पार्टिकल क्लासिफिकेशन के लिए आई ट्रिपल एस को जो है फॉलो अप किया जाता है। According to I S S the particle size of coarse sand is, इसने कहा है कि आई I S S के अकॉर्डिंग जो कोर्स सैंड का साइज़ है वो कितना होता है, टू से ज़ीरो पॉइंट टू एम एम होता है। तो कोर्स सैंड का टू से zero point two M M, particle size of fine sand zero point two से zero point zero two M M, particle size of silt zero point zero two से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू और particle size of clay zero point zero zero two से कम। तो ये सीक्वेंस में है, टू से स्टार्ट होता है और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू पर ख़त्म होता है और चार साइज़ यहाँ पर देखे जाते हैं, coarse sand, fine sand, silt और क्ले। तो याद रखना टू से शुरू होकर zero point zero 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 sorry zero point zero zero two पर रुकता है। इसके बाद है the maximum pore space are found in clay soil. तो सबसे ज़्यादा पोर स्पेस किस में मिलता है, क्ले soil में मिलता है। Maximum pore space are found in clay soil. Okay, इसके बाद soil colour is determined by Munsell colour chart. जो soil कलर होता है वो डिटरमाइन होता है किसके थ्रू, मुंसेल कलर चार्ट के थ्रू। इसमें क्या होता है कि डिफरेंट कलर्स चार्ट होते हैं तो उससे हम soil कलर देख लेते हैं। तो मुंसेल कलर चार्ट के थ्रू हम soil कलर का डिटर्मिनेशन करते हैं। It is the relative purity और strength of the spectral colour chroma. तो क्रोमा किसे कहते हैं, रिलेटिव प्योरिटी और strength of the spectral colour, यानी कलर की प्योरिटी और कलर की स्ट्रेंथ। याद रखना क्या कहलाती है, क्रोमा कहलाती है। soil में कलर की प्योरिटी और कलर की स्ट्रेंथ क्या कहलाती है, क्रोमा। इसके बाद the capacity of the soil to change its shape under moist condition, soil plasticity. जब soil मॉइस्चर कंडीशन में, जब soil में मॉइस्चर होता है तो उसमें जब वह अपने आप को चेंज करती है, चेंज करने की ताकत रखती है, तो उसको soil प्लास्टिसिटी कहते हैं। The attraction of solid surface for water molecules is called as adhesion. तो याद रखना कि जब वाटर मॉलिक्यूल्स के लिए जो सॉलिड सरफेस है वो अट्रैक्ट होती है तो इसे एडिशन फोर्स कहा जाता है। यानी कि आप याद रख सकते हो ये soil पार्टिकल है, ये एच टू ओ है, तो जब इस soil पार्टिकल का और एच टू ओ के बीच क्या होगा, अट्रैक्शन होगा, तो इस फोर्स को हम कहेंगे कौन सा force, adhesive force. H two O और soil पार्टिकल के बीच जो फोर्स होता है वो होता है एडिशन फोर्स। और जो फोर्स वाटर और वाटर के बीच होता है, यानी कि ये भी एच टू ओ है और ये भी एच टू ओ, तो जब वाटर वाटर के बीच होता है तो वो होता है कोहेसिव फोर्स। पॉइंट याद रखना, वो होता है कोहेसिव फोर्स और ये होता है एडहेसिव फोर्स। ओके, इसके बाद नेक्स्ट है the density of soil water is maximum at four degree Celsius. Soil water की मैक्सिमम जो डेंसिटी होती है वो कहाँ होती है? फोर डिग्री सेल्सियस पर होती है। The surface tension of water is at twenty five degree Celsius. Water की सरफेस टेंशन 25 डिग्री सेल्सियस पर कितनी होती है? 72.7 डाइन पर सेंटीमीटर स्क्वायर होती है। नेक्स्ट है सॉल्यूशन हुज स्ट्रेंथ और concentration is accurately known is termed as standard solution. इसने कहा है कि सॉल्यूशन एक ऐसा सॉल्यूशन है जिसकी स्ट्रेंथ और कंसंट्रेशन एक्यूरेटली पता हो, तो ऐसा सॉल्यूशन क्या होता है? स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होता है। तो पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि एक ऐसा सॉल्यूशन जिसकी कंसंट्रेशन और स्ट्रेंथ का पता है तो उसे स्टैंडर्ड सॉल्यूशन कहा जाता है। तो आज के हमारी soil science की वन लाइनर सीरीज़ थी। सभी क्वेश्चंस आपको कैसे लगे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, और आपका कोई डाउट हो तो उसे कमेंट सेक्शन में पूछ लें। ओके, या फिर हमें कांटेक्ट करके भी आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो हमारी जो है कोशिश है कि आप सभी के अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए best of the best material हम आपको प्रोवाइड करते रहें। ओके, तो इसके बाद हम आप सभी के लिए लेकर आएंगे फील्ड क्रॉप्स के ऊपर fifty to hundred one liner की सीरीज़। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपको क्वेश्चन समझ आए हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें, साथ ही अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर करें और Biology क्लासेस को सपोर्ट करें ताकि आपके लिए हम और भी best of the best material provide करते रहें। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.